दी है। हमाद सिद्दीकी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं, स्पोर्ट्स एनालिस्ट हैं। Hammad, welcome to News Morning. कहिएगा, क्या कहेंगे, ये अच्छा है वैसे कि अगर आप अच्छा परफॉर्म नहीं भी करें, वर्ल्ड कप से आउट भी हो गए हैं, फिर भी आपकी तनख्वाह में 200% इजाफा हो जाए, बड़ी खुशी होगी। हमारे प्रोग्राम की रेटिंग ना भी आए तो हमारे 200% इंक्रीमेंट लग जाए, हम तो कहेंगे इससे भी ज़्यादा लेज़ी होके खेलो, 200% हमारे इंक्रीमेंट लग रहे हैं।
इशू क्या आ रहा था Pakistan Cricket Team के हवाले से कि जो ये जो इनकी फी स्ट्रक्चर जो इनका डिज़ाइन किया गया है, अगर तो इसमें ये शर्त रख दी जाए कि आप दुनिया भर में जाके लीग्स नहीं खेलेंगे, आप फ्रेश रहेंगे, जब पाकिस्तान को ज़रूरत होगी तो पूरी एनर्जी के साथ, पूरी फॉर्म के साथ खेलेंगे। लोड मैनेजमेंट की हम बात करते हैं तो सारी दुनिया में जाके लीग खेल रहे होते हैं और जब पाकिस्तान के लिए लीग होती है, आप खेलते हैं तो आपको जो है फटीग नजर आते हैं, आपको प्लेयर्स फॉरेन इंजर्ड नजर आते हैं। हमारे की बॉलर्स की बात कर ली जाए, नसीम शाह, शाहीन शाह, पिछले 2-3 इवेंट्स में, मेगा इवेंट्स में देखा जाए तो वो अनफिट, पूरी तरह फिटनेस के साथ नहीं। लेकिन जहां ही पाकिस्तान टीम से ये कमिटमेंट खत्म होती है, दुनिया भर में जाके लीग खेलते हैं, वहां आपसे कभी ऐसी कोई न्यूज़ नहीं आती कि ये वहां पे जाके अनफिट हो गए। वजह है कि वहां पे देर अर्निंग, तो वहां पे इनको जस्टिफाई करनी पड़ती है अपनी परफॉर्मेंस के थ्रू। तो ये एक फोकस होने की जरूरत है, ये सिंसेरिटी की बात है।
अच्छा, ये बताइए हमाद साहब, Babar Azam की अगर बात करें, चले वो तो कप्तान है, फिर रिजवान है, फिर ये शादाब है, वाइस कैप्टन है, मतलब महाना 60 लाख तनख्वाह है, फिर उसके बाद TA DA अलग है, हर मैच को खेलने के पैसे अलग हैं, ICC की तरफ से कोई टूर्नामेंट हो जाता है तो ICC हारे या जीते लेकिन मैच में आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं उसके पैसे अलग हैं। मतलब इसके बावजूद, इतने पैसे आने के बावजूद भी अगर आप इतना गंदा परफॉर्म करें तो आपको नहीं लगता जितना कुछ इन्हें दिया जा रहा है उससे डबल इन्हें फ़ाइन करना चाहिए PCB को?
देखिए, आइडियली तो ऐसा ही होना चाहिए कि जो परफॉर्म नहीं करेगा उसकी डिडक्शन होगी, लेकिन ऐसा दुनिया में कहीं पर भी नहीं। तो हम कहें कि हमारी टीम, लेकिन हमारी टीम के वही जो मैंने कहा ना कि प्लेयर से बात ज़रूर करनी चाहिए कि आप दुनिया भर में जाके लीग नहीं खेलेंगे, आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी जो है वो आपकी पाकिस्तान की जानिब से खेलना है। पाकिस्तान की फिर फायदा नहीं ना, फिर हम और ऑप्शन देखें, एक ही दफा फैसला कर लें कि चलें भाई ये प्लेयर तो सारी दुनिया में जाके खेलते हैं, हम पूरी नहीं करेंगे। वेस्ट इंडीज की मिसाल दूंगा मैं, जब कार्ल हूपर उनके कैप्टन थे तो वेस्ट इंडीज क्रिकेट बोर्ड ने ये तय कर दिया था कि डोमेस्टिक क्रिकेट नहीं खेलेगा उसको टीम के लिए कंसिडर नहीं करेंगे। हमारे इनमें से कितने प्लेयर्स हैं जो हमारी डोमेस्टिक क्रिकेट खेलते हैं, जो हम कायद आज़म ट्रॉफी कह रहे हैं, नेशनल कप कहते हैं, वो नहीं खेल रहे। और साथ साथ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का आप देखना, प्लानिंग कहीं का नहीं नजर आती, प्लानिंग का फुकदान है।
जी
अब नेक्स्ट ईयर जून में होने जा रहा है T20 world cup और 2025 हमने पाकिस्तान में मेजबानी करनी है वनडे की चैंपियंस ट्रॉफी की। अगर इस साल नवंबर से लेकर अगले साल नवंबर तक देख लें तो पाकिस्तान 25 T20 matches खेल रहा है।
जून में खत्म हो जाएगा T20 world cup, तो उसके बावजूद भी पाकिस्तान T20 खेल रहा है।
हम्म।
पाकिस्तान अगले चैंपियंस ट्रॉफी की प्लानिंग करता हुआ नहीं नजर आ रहा। तो बोर्ड ने कोई प्लान सेट करके नहीं दे रहा कि पाकिस्तान टीम के टूर जो है वो प्लान हो। पाकिस्तान ने 14 दिसंबर से ऑस्ट्रेलिया में जाके टेस्ट मैच खेलना है, तो उसमें कौन सी टीम, अभी तो सिलेक्शन कमेटी नहीं है, इंजमाम उल हक ने रिजाइन कर दिया, तौसीफ अहमद।
अच्छा हमाद साहब, बिल्कुल ये बताइएगा कि वैसे तो दुनिया भर में ये होता है कि जहाँ पर इतनी बुरी कारकर्दगी का मुज़ाहिरा होता है तो आकर जो लोग ज़िम्मेदार होते हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होती है, बल्कि जो कोचेज़ वगैरह होते हैं वो तो वॉलंटरली मॉरली तौर पर रिज़ाइन कर जाते हैं अपनी शिकस्त को तस्लीम करके। हमारे यहाँ एक ब्लेम गेम शुरू हो जाती है। वर्ल्ड कप में भी हमने देखा मैसेजेस लीक हुए, फिर उसके बाद कोई पीसीबी पर इल्ज़ाम लगा रहा है, कोई मैनेजमेंट कमेटी पर इल्ज़ाम लगा रहा है, कोई कप्तान को इसका ज़िम्मेदार करार दे रहा है। नहीं लगता आपको कि इस दफ़ा भी जो शिकस्त हुई है इससे कोई अच्छी चीज़ निकलेगी, कुछ सीखेंगे हम, या फिर यही चीज़ें इसी तरह ही चलती रहेंगी?
देखिए, हमारे यहाँ हमेशा से ना अंडर the carpet बहुत सारे इश्यूज को हम कर देते हैं। अब 90s की बात करूं, मिड ऑफ 90s की, पाकिस्तान के कुछ प्लेयर वेस्ट इंडीज में जाके पकड़े गए बहुत सारे इश्यूज में, फिर मैच फिक्सिंग भी उसमें थी, और फिर जस्टिस कयूम की रिपोर्ट आप पढ़ लें उसमें, मतलब हम एग्जाम्पल सेट नहीं करते, बड़े नाम देखकर हम उनको इग्नोर कर देते हैं। एक दफ़ा आप इस तरह की एग्जाम्पल सेट कर दें कि जो इस तरह की किसी भी एक्टिविटी में इन्वॉल्व होगा तो उसका कैरियर आप समझे खत्म हो गया, तो बाकी खुद ब खुद सारे डिसिप्लिन हो जाएंगे कि यहाँ पे जनाब एक मेरिट जो है वो प्रिवेल करता है और कोई डबल स्टैंडर्ड नहीं है।
हम्म।
यहाँ पे आप स्टार प्लेयर्स के अगेंस्ट कुछ और स्ट्रेटेजी है, कोई जूनियर प्लेयर है या किसी की इतनी परफॉर्मेंस नहीं है तो उसको आप कहते हैं जी उसको स्केप गोट बना दें। तो यहाँ स्टैंडर्ड जो है वो एक होना चाहिए।